Welcome to Classic Entertainment Channel. उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और अपने दिन को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। मैं लेकर आई हूँ आपके लिए novel Haal E Dil Mera Pucho Na Sanam की एपिसोड। लेकिन novel के एपिसोड की तरफ बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से लाइक भी कर दीजिए, सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए मैं शुरू करती हूँ novel Haal E Dil Mera Pucho Na Sanam episode 28। अबराज़ की आंख खुली तो वो एक झटके से उठ बैठा और उसकी पहली नज़र वॉल क्लॉक पर पड़ गई। वॉल क्लॉक पर गई थी। डैम इट, मैं इतनी देर कैसे सो गया? अपने बेतरतीब बालों में हाथ फेरते वो माथे पर बल लिए होले से बड़बड़ाया था। जर्मन, एकदम ही उसकी धारनुमा आवाज़ सुनकर जर्मन बोतल के जिन बोतल से जिन की तरह उसके सामने हाजिर था, मगर खौफ के मारे उसने नज़र उठाकर अबराज़ अफ़गान की जानिब देखा नहीं था, जबकि वो शोला उगलती आंखों से उसे ही घूरे जा रहा था। ये तुमने ठीक नहीं किया, वो बोला तो उसका लहजा सर्द था। आपकी कंडीशन देख मुझे ये करना पड़ा। जर्मन ने सफाई नहीं दी थी, बस उसे बताया था कि उसे यही ज़रूरी लगा था। जर्मन, अगर आइंदा तुमने ये वाली हरकत की ना तो आई स्वेयर मैं तुम्हें उठाकर ऐसी जगह फेंकूंगा कि तुम मेरी शक्ल देखने को भी तरसोगे। तंबीही अंदाज में कहते हुए एक झटके से उठा और रूम के मुलहका वाशरूम की जानिब बढ़ गया। शुक्र है सस्ते में जान छुटी। उसने तशक्कुर भरी सांस ली थी। फिर इंटरकॉम उठाकर अबराज़ के लिए कॉफ़ी ऑर्डर की। कुछ देर में उसकी वापसी हुई तो वो काफ़ी हद तक फ्रेश लग रहा था, लेकिन उसके चेहरे के तासुरात सुते हुए थे। ड्रेसिंग गीली हो गई है, चेंज करो। उसका अंदाज़ संजीदा था, कुछ खामोश था। जर्मन उस पर नज़र जमाए फर्स्ट एड बॉक्स उठाकर उसके करीब बैठा था। मुझे देखना बंद करो जर्मन, अबराज झुंझुलाया था। मिस पाकिज़ा आज जुनैद दुर्रानी के साथ ऑफिशियल डिनर पार्टी में मदऊ हैं। उसने वो खबर उसे दे डाली थी जिसका वो मुंतज़िर था। तुम्हें सब पता होता है कि मुझे कब क्या चाहिए। ड्रेसिंग करते जर्मन को देख वो सताइशी अंदाज में बोला तो इस तारीफ़ पर उसका चेहरा खुशी से खिल उठा था। आपकी मोहब्बत है सर, वह आजिज़ी से गोया हुआ। ड्रेसिंग मुकम्मल करते चीज़ें समेट कर वह वापस उसके पास से उठ गया। मैंने आपको लोकेशन भी सेंड कर दी है, चेक कर लीजिएगा। प्लीज़ पहले घर जाइएगा क्योंकि मैम ने ख़ास तौर पर ताकीद की थी कि आप फ्री होते ही घर पहुँचें। उसे कोट पहनकर रेडी हो देख वो जल्दी जल्दी बोल रहा था कि अबराज़ के इशारा करने पर उसने झट उसका फ़ोन उसकी चौड़ी हथेली पर रख दिया। शुक्रिया, वाकई तुम बहुत अच्छे हो। उसका शाना थपथपा कर वो दूसरे ही लम्हे तेज़ी से वहाँ से निकल गया था। इस वक्त उसके अंदर क्या तूफ़ान उठ रहे थे कोई नहीं जानता था, क्योंकि बज़ाहिर वो पुरसुकून था, लेकिन तूफ़ान को तो आखिर आकर ही रहना था।
अब देखना यह था कि आने वाला ये तूफ़ान किसकी ज़िंदगी में ज़्यादा तबाही लाता है। मेरे इतनी जल्दी आने का भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ, हमारा मकसद तो अधूरा ही रह गया। वह अतिया दुर्रानी के साथ उनके कमरे में मौजूद तासुफ़ ज़दा अंदाज में हाथ मलते बोल रही थी। उन्हें तो रह रहकर ये गम ही खाया जा रहा था कि उनकी बेटी एकदम से बदल कैसे गई थी। यकीन करो अतिया, उससे बात करते यूँ लग रहा था कि मैं अपनी परीज़े से नहीं किसी और से बात कर रही हूँ। ऐसे तड़ तड़ मेरे मुंह पे जवाब मारे कि मैं तो अंगिश्त बदानदार रह गई। उनका गम किसी तौर कम नहीं हो रहा था। अतिया दुर्रानी जो चाहती है होता वही है। पहले भी सब मेरे प्लान के मुताबिक हुआ था और अब भी वैसा ही होगा। इस पाकिज़ा गुल को मैं अपने बेटे की ज़िंदगी से दूध में से मक्खी की तरह निकाल फेंकूंगी। वैसे भी वो लड़की बहुत कुछ जानती है और जिस तरह उसने मुझे चैलेंज करती नज़रों से देखा था, अब जब तक मैं उसकी वो नज़रें सारे ज़माने के सामने नहीं झुका दे दूँ झुका दूँगी, मुझे चैन नहीं मिलेगा। तनफ़ुर ज़दा अंदाज़ में वो खुदाई दावा करती अपने रब को भूल चुकी थी। शायद उनका दिल सियाह हो चुका था, उनसे हिदायत की तौफ़ीक छीन ली गई थी, क्योंकि उन्हें मौके कई मिले लेकिन वो अपने किए अमाल पर शर्मसार होने के बजाय डटी रहीं। सो अब उनका हाल बेनथे बैल जैसा था, बस एक दफ़ा ही रस्सी खींचती और मामला ख़त्म। अस्सलाम वालेकुम, कैसी तबीयत है अब आपकी? कमरे का डोर खोल कर वो अंदर आता सीधा अतिया दुर्रानी के पास बैठकर उनका चेहरा देखने के बाद उनका हाथ थाम कर चूमते फ़िक्रमंदी से इस्तफ़सार कर रहा था। मैं ठीक हूँ, फ़िक्र मत करो, ख़ुद को काफ़ी फ़्रेश महसूस कर रही हूँ मैं। नरम सी मुस्कुराहट लबों पर सजाए उन्होंने उसका वही हाथ पकड़कर सहलाया था जिसमें उनका दूसरा हाथ कैद था। सारा दिन तुम काफ़ी मसरूफ़ रहे, एक कॉल तक नहीं की। वो कुछ जानने की चाह में उससे शिकवा कर गई थी। फ़ॉरेन डेलीगेशन आया हुआ था तो सारा दिन उन्हीं के साथ गुजरा। अभी उन्हें होटल ड्रॉप किया है और बस आपको देखने की खातिर घर आया हूँ। फिर मुझे रेडी होकर वापस जाना है। मेरा डिनर भी उन्हीं लोगों के साथ है। फर्राटे से झूठ बोलता हुआ अंदर से गैर आरामदेह महसूस कर रहा था, लेकिन करता भी क्या, उन्हें सच नहीं बता सकता था। जबकि अतिया दुर्रानी अब पुरसुकून हो चुकी थीं। उन्हें यकीन था कि उनका बेटा उनसे झूठ नहीं बोल सकता, लेकिन ये आज का सबसे बड़ा झूठ था। तुमने अच्छा नहीं किया मेरी बेटी को यूं किसी अनजान शख्स के साथ रुखसत करके। कब से खामोश बैठी मिसेस हमीद बिलाखिर बोल पड़ी थी। पहली बात कि अहसन मेरे लिए अनजान नहीं है, उसका बैकग्राउंड काफ़ी स्ट्रांग है, वो एक आला ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है, सुलझा हुआ बाअखलाक इंसान है। और दूसरी बात, जिस तरह आपने उसकी बीवी के साथ गैर इंसानी सलूक किया तो आपके ख़याल में वो अपनी बीवी को इस हाल में देख यहाँ छोड़ता क्या? और वैसे भी वो उसका शौहर है, परीज़े पर हम सबसे ज़्यादा उसी का हक़ है, तो मैं किस हक़ से उसे रोकता? वैसे भी ये सब परीज़े की दिली रजामंदी से हुआ है। उसने बोया गोया बात ही ख़त्म कर डाली थी। मैं उसकी माँ हूँ, अगर मैंने उसे मारा भी तो क्या हुआ? तुम कल से ही गैर इंसानी सलूक का ढंढोरा पीटे जा रहे हो। इस मर्तबा वो बुरी तरह से चिढ़कर बोली थी, जबकि अतिया दुर्रानी आंखों ही आंखों में उन्हें चुप रहने का इशारा कर रही थी, लेकिन वो फ़िलहाल कुछ सुनने के मूड में नहीं थी।
आप माँ हैं तो यकीनन परीज़े आपकी औलाद है। तो किस किताब में लिखा है कि आप अपनी औलाद को यूँ मारें कि बदन के साथ साथ रूह को भी तकलीफ़ पहुँचे? इस मर्तबा अबराज का अंदाज़ सर्द बर्फीला था। अतिया दुर्रानी इसीलिए उन्हें चुप रहने का इशारे कर रही थी। उन्होंने हमेशा उसे प्यार से काबू में रखा था, लेकिन उनकी ये पागल दोस्त कल से उनके बेटे को गुस्सा दिलाई जा रही थी, जिस वजह से उनका काम ख़राब हो सकता था। ऐ भी तुम भी किन बातों में पड़ गए हो? वो तो बस परिज़े को लेकर कुछ सदमे में है तो ऊट पटांग बोले जा रही है। जाओ तुम जाने की तैयारी करो, इसे मैं समझा लूँगी। प्यार से उसे पुचकारते अतिया दुर्रानी ने उसका गुस्सा ठंडा करना चाहा था। आप ठीक कह रही हैं, मैं लेट हो रहा हूँ। प्लीज़ इंटरकॉम करके मेरे कमरे में कॉफ़ी और कुछ खाने को भिजवा दीजिएगा। प्यार से उनका सर चूम कर वो उनके पास से उठकर एक नज़र अपनी आंटी के झुके सर पर डालते वो दूसरे ही लम्हे कमरे से निकलता चला गया। हमेशा ही उल्टी खोपड़ी रहोगी तुम, क्या ज़रूरत है अब रात से उलझने की? वो नीची आवाज़ में उन पर बरहम होने लगी। अच्छा सॉरी, खफा मत हो। वह झट से माजरती अंदाज़ अपनाए अपनी जगह से उठकर उनके करीब आकर बैठी थी। अगर ऐबी कह रहा है कि एहसन अच्छा लड़का है तो वो होगा, लेकिन अगर तुम नहीं चाहती परीज़े उसके साथ रहे तो हम उसे भी वापस ले आएंगे। मगर फ़िलहाल तुम इस टॉपिक को लेकर उससे मत उलझो, क्योंकि वो इस बात से चिढ़ रहा है। अभी फ़िलहाल हमारा तमाम फोकस पाकिज़ा गुल पर होना चाहिए। वो एक मरतबा यहाँ से वापस चली गई, परीज़े का अबराज की ज़िंदगी में वापस आना मुश्किल नहीं होगा, मगर फ़िलहाल तुम सब्र रखो। आज वैसे भी मैंने जो चाल चली है उसके बाद पाकिज़ा गुल हमेशा के लिए हमारी ज़िंदगियों से निकल कर किसी और की ज़िंदगी का हिस्सा बन जाएगी। अपने अज़ली शातिराना अंदाज में अतिया दुर्रानी धीरे धीरे उन्हें समझा रही थी, जबकि इस वक्त वो भी काफ़ी हद तक मुतमईन होती हमेशा की तरह उनके साथ इस खेल में शामिल हो चुकी थी। एहसन ने लगातार तीन लेक्चर लेने के बाद अपना असाइनमेंट जमा कराया और फ्री होकर कई मरतबा परीज़े से राब्ता करना चाहा, लेकिन उसका फ़ोन बंद मिल रहा था। एहसन को उसकी जानिब से तशवीश ने आन घेरा और वो दूसरे ही लम्हे तेज़ तेज़ कदम उठाता पार्किंग की जानिब बढ़ गया। आधे घंटे का सफ़र उसने बीस मिनट में तय किया और दौड़ता हुआ गाड़ी से निकलकर लिफ्ट तक और लिफ्ट से अपने घर के अंदर जाने तक उसकी जान सूली पे ही लटकी हुई थी। परीज़े बैग सोफे पर फेंकते उसने बेताबाना उसे पुकारा और किचन की जानिब आया, लेकिन किचन जूं का तूं सुबह वाले हाल में देख वो घबरा कर बेडरूम के जानिब दौड़ा और एक झटके से कमरे का दरवाज़ा खोलते धड़कते दिल के साथ वो रूम में दाखिल हुआ। परीज़े! उसे औंधे मुंह बिस्तर पर गिरा देख उसका दिल उछल कर हलक में आया था और वह एक ही जस्त में उस तक पहुंचा और उसे सीधे करते उसके बेसुध वजूद को सीने में भींचा। फिर होश में आते जल्दी से उसे साइड टेबल पर रखा पानी का गिलास उठाकर पानी चुल्लू में भरते उसके चेहरे पर डाला तो चंद सेकंड बाद कसमसा कर अपनी आंखें खुल गई। शुक्र है यार, तुम ठीक हो, मेरी तो जान निकल गई थी। बेसाख्ता उसे गले लगाते एहसन ने उसका सर चूमा था।
एहसन। उसने धीरे से उसे पुकारा तो उसने परीज़े का चेहरा नज़रों के सामने किया, लेकिन उसके रोने के सबब सूजी आंखों पर अब गौर करते उसके माथे पर कई बल नमूदार हुए थे। साथ ही उसने अतराफ़ में नज़रें घुमाई तो उसे परीज़े का फ़ोन करीब ही नीचे पड़ा नज़र आ गया। किसकी कॉल आई थी? वो बोला तो उसके चेहरे के अज़लात खिंच गए थे, जबकि लहजे में सर्दपन घुला था। मम्मी की। इतना कहकर उसकी आंखें फिर से भीगने लगीं तो एहसन ने उस मर्तबा फिर से उसे ख़ुद में यूं गुम किया था कि उसे कुछ और सोचने की मोहलत तक नहीं मिली, जबकि वो इस अफ्तादा पे बुरी तरह से बौखलाई थी। चेहरा तप कर सुर्खी माइल हो गया था, जबकि धड़कनों की रफ्तार भी गोया दुगनी हो चुकी थी। नाश्ता कर लेती तो इतना हैवी खाने को नहीं मिलता। शोक भरी नज़रों से उसकी उठती गिरती पलकों का रक्स देखते वो उसके सुर्ख पड़ते लबों को नरमी से अंगूठे की मदद से सहला गया तो परीज़े के वजूद में ठंडी सी लहरें उठने लगीं। वो आधी उसके सीने से लगी थी, जबकि उसका आधा वजूद बिस्तर पर दराज था। एहसन की इस बेबाक जसारत के बाद वो उससे नज़रें मिलाने के काबिल नहीं रही थी। इतनी सुन सी क्यों हो रही हो? चलो उठो शाबाश और फ्रेश होकर चेंज करो, जब तक मैं सुघड़ शौहर की तरह तुम्हारा नाश्ता रेडी करके टेबल पर सेट करता हूँ। उठो जल्दी, दस मिनट है तुम्हारे पास। नरमी से उसे सीधा करते हुए उसका सर चूमकर उसके पास से उठ खड़ा हुआ, लेकिन वो अभी तक साकित सी बैठी थी। क्या मज़ीद मोहब्बत भरे नाश्ते की चाह है? एहसन का ज़ू मायने अंदाज़ और इस बेबाक नज़रों ने परीज़े के दिलकश वजूद का तवाफ़ किया तो वो सुरत से बिस्तर छोड़कर उठ खड़ी हुई और दूसरे ही लम्हे तेज़ी से ड्रेसिंग रूम में जा घुसी। नेवी ब्लू पैंट कोट में जुनैद दुर्रानी का छा जाने वाला अंदाज़ और उसकी वजी मर्दाना शख्सियत गोया पूरी पार्टी पर छाई हुई थी। कई सिनफ़ नाजुक उसके कुर्ब की चाह में उसके पास आ रही थी, लेकिन उसका पूरा फोकस फ़िलहाल साथ आई परीज़े गुल के ऊपर था। वो एक अलग थलग सीट पर बैठी दी जाने वाली प्रेजेंटेशन को रीचेक कर रही थी। उसका अंदाज़ पुरएतमाद था। ब्लैक कलर की मैक्सी पर ब्लैक ही ओनी हाफ अपर पहने, बालों को मखसूस स्टाइल में जूड़े में लपेटे, लाइट से मेकअप में उसने ज्वेलरी के नाम पर बस कानों में डायमंड टॉप्स पहन रखे थे, जबकि उल्टे हाथ की तीसरी उंगली में एक वाइट गोल्ड का छल्ला था। आज काफ़ी दिनों के बाद न जाने कैसे मगर उसने उसे अपनी उंगली की ज़ीनत बनाया था, वरना तो वो उसकी गले में पड़ी चेन के अंदर ही लटक रहा होता था। बज़ाहिर उसके साथ भी और अलग भी। शायद एक लाशऊरी कोशिश थी किसी की याद को अपने करीब करने की। उसका मशरिकी हुस्न और पुरवक़ार अंदाज़ पाकीज़ा गुल को वहाँ पर मौजूद हर सिन्फ़ नाजुक से मुमताज़ बना रहा था। बस कुछ वक्त की बात है, फिर तुम हमेशा के लिए मेरी दस्तरस में आ जाओगे। इतना हुस्न और ये बेनियाज अदा मेरे दिल पर कुमन डालती है। मैं बेबस सा हो रहा हूँ और ज़िंदगी में पहली मर्तबा तुम्हें हासिल करने के लिए गलत रास्ते का इंतखाब किया है। मगर फ़िक्र मत करो, मेरी ज़िंदगी में आकर तुम हर शय भूल जाओगे। याद रहेगा तो फ़क़त जुनैद दुर्रानी और उसका बेपनाह प्यार।
दूर से पाकिज़ा गुल पर नज़र जमाए वो अपने ही ख़यालों में गुम था कि पाकिज़ा गुल ने उसी वक्त चेहरा उठाकर सामने देखा तो जुनैद दुर्रानी ने होश में आते उस थम्स अप का इशारा दिया, इशारा बतौर बेस्ट ऑफ लक दिया था, जिसके जवाब में फ़क़त नरमी से मुस्कुरा दी थी, जिसकी बदौलत उसके गाल में पड़ता गढ़ा नुमाया होकर उसे मज़ीद दिलकश बना गया था। वो अपनी जगह से उठकर ड्रेस डेस्क तक आई तो पूरे हॉल में लाइट्स डिम हो गईं। प्रोजेक्टर ऑन हुआ और स्क्रीन रोशन हो गई। वो न्यू मॉडल्स और न्यू आने वाले फैशन के मुतालिक प्रेजेंटेशन दे रही थी, जिसमें उसने अपने नुकात भी शामिल किए थे। उसका मुखातिब करने का पुरअसर अंदाज़ और लहजा रुधम अल्फ़ाज़ों का चुनाव सब कुछ इतना खूबसूरत था कि हर कोई बस उसे ही सुनने में लग गया था। दस से पंद्रह मिनट वो सिर्फ बोली थी और तमाम लोग उसे बस सुन रहे थे। उसके खामोश होते ही हर सू सन्नाटा सा छा गया और फिर एकदम तालियों का शोर उमड़ आया, जिसे उसने एक एजाज़ के तौर पर सर को खम देकर नरम मुस्कुराहट के साथ कबूल किया था। अब राज तो उसे ऑफिस से अंदर तक महदूद रखता था, बल्कि ये कहना ज़्यादा ठीक था कि अपने तक महदूद रखता था। लेकिन जुनैद दुर्रानी ने उसे एक प्लेटफॉर्म मुहैया किया था जहां उसकी सलाहियतें खुल के सामने आई थीं। दाद वसूल करते हुए सबसे मुस्कुरा मुस्कुरा कर मिल रही थी। डील फाइनल हो चुकी थी और अब बस चंद ज़रूरी पेपर साइन करना बाकी रहते थे। वो लोग खुशगवार अंदाज में डिनर करने के साथ बातें भी कर रहे थे कि उसी वक्त जुनैद दुर्रानी उसे अपने पीछे आने का इशारा करते वहाँ से उठ गया। सब खैरियत है सर? वो उसके पीछे आती परेशानी में घिरे जुनैद दुर्रानी से संजीदगी से मुस्तफसिर हुई थी। परेशानी वाली कोई बात नहीं है, ये ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं जो डील के हवाले से साइन होने हैं। तुम उन्हें लेकर उस रूम में चले जाओ, मैं क्लाइंट्स को लेकर ख़ुद भी उधर ही आता हूँ। उसने उसी होटल के रूम की कार्ड की जिस पर फ्लोर और रूम नंबर लिखा था। पाकिज़ा गुल के हाथ में दी तो उसने अचंभे का शिकार होते पहले चाबी और फिर जुनैद दुर्रानी को देखा। रूम में क्यों? वो अज़हद संजीदा हुई, साथ माथे पर दो बल भी नमूदार हुए। पुरसुकून माहौल की वजह से रूम का इंतखाब किया गया है। वहाँ बैठकर हम कुछ और बिज़नेस से मुतालिक मामलात भी डिस्कस करेंगे। उसके रसान से समझाने पर भी उसके चेहरे पर तज़ब्ज़ुब के आसार देखे जा सकते थे। हम वहाँ अकेले नहीं होंगे, हमारे क्लाइंट और उनकी वाइफ भी साथ होंगी। अगर तुम्हें ट्रस्ट नहीं तो इट्स ओके। उसने पाकिज़ा गुल को हर जानिब से घेरने की कोशिश करने के बाद उसे मना करना चाहा तो वह झट से बोल पड़ी। सर, ट्रस्ट की बात नहीं है, बस एक झिझक सी महसूस हो रही थी। मेरा इन कामों को लेकर पहला तजुर्बा है तो शायद मुझे इन सब चीज़ों की आदत नहीं है। नरम गोई से वजाहत देते उसने जुनैद दुर्रानी की जानिब हाथ बढ़ाया तो उसने फ़ाइल भी उसकी जानिब बढ़ा दी। Second floor, room room number E two two. उसके पलटने से पहले ही जुनैद दुर्रानी ने एक मरतबा फिर से उसे याद दहानी करवाई तो वो सर हिलाती फ़ाइल पकड़े कार्ड को देखती वहाँ से निकलती चली गई। हम मंजिल के करीब हैं, डन। उसने तेज़ी से चंद अल्फाज टाइप करते जाने पहचाने नंबर पर टेक्स्ट किए थे। जी तो जनाब, अब तक के लिए सिर्फ इतना ही। कैसी लगी आपको ये एपिसोड? कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। जल्द मिलूँगी आपसे अगले एपिसोड के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।